YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
बड़ी खबर आपको बता दें, कल यानी कि 28 जनवरी को जींद उपचुनाव के लिए मतदान होना है। कल जींद में चुनाव होगा। बड़ी खबर आपको बता दें, और मतदाता अपना मत का इस्तेमाल कर राजनीतिक पार्टियों का भविष्य तय करेगा। बड़ी खबर आपको बता दें, सभी पार्टियों की धड़कनें अब तेज हो जाएगी। इसी खबर पर अधिक जानकारी के साथ हमारे संवाददाता अनिल मोर हमारे साथ जुड़ चुके हैं। अनिल मोर, 28 जनवरी जिस तारीख का काफी समय से मतदाता इंतजार कर रहे हैं, कहीं ना कहीं बात अगर राजनीतिक दिग्गजों की की जाए तो उनके लिए अग्नि परीक्षा के दिन से कम ये दिन नहीं होगा।
बिल्कुल देखिए, अगर जींद की फिजाओं की बात करें, जींद में मैं आठ तारीख से लगातार यहीं पर हूं और जो एक चुनाव प्रचार था, नामांकन का दौर था, वो सारा दौर देखा।
जी।
जींद की फिजाओं की अगर आज की बात करें, आज जींद में बिल्कुल एक शांति सी दिखाई दे रही है, क्योंकि कल जो चुनाव प्रचार था वो ख़त्म हो चुका है। अब कल जो पोलिंग है, कल वोट पड़ने हैं, कल वो वोट पड़े। तो ऐसे में जो जींद की अगर बात करें, जींद आज बिल्कुल शांत सा नज़र आ रहा है, बिल्कुल किसी तरह का कोई चुनाव प्रचार नहीं है। जो जींद में भीड़ थी, जो सड़कों पर जाम था, आज जींद की सड़कें बिल्कुल खाली है। अब सभी मतदाता, सभी राजनीतिक दल, सभी उम्मीदवार 28 तारीख का इंतजार कर रहे हैं, क्योंकि 28 तारीख को सभी उम्मीदवारों की किस्मत ईवीएम के अंदर बंद हो जाएगी। सबसे पहले मैं अगर आपको बताना चाहूँ जींद की, जींद में कुल 36 गांव और इकतीस वार्ड आते हैं। इन सबको देखते हुए जींद में कुल एक सौ चौहत्तर पोलिंग बूथ बनाए हैं।
जी।
बाकी मैं आपको पूरी अगर डिटेल दूं, कुल एक सौ चौहत्तर पोलिंग बूथ है, जिनमें से बत्तीस सेंसिटिव पोलिंग बूथ है और अगर बात करें छत्तीस अति संवेदनशील है, यानी अति संवेदनशील है जहां पर झगड़ा होने की ज़्यादा संभावना है, वो कुल छत्तीस है। इसके अलावा अगर पुलिस सुरक्षा व्यवस्था की बात करें, दो हज़ार के करीब जो पुलिसकर्मी है वो यहाँ पे तैनात किए गए, जिनमें तीन आईपीएस स्तर के अधिकारी है, चार डीएसपी है और एक दर्जन पूरा इंस्पेक्टर है। इसके अलावा एक पैरामिलिट्री फोर्सेज की टुकड़ी, एक सीआरपीएफ की टुकड़ी यहाँ पे बुलाई गई। अगर जींद पूरे शहर की बात करें, जींद की तरफ जितने भी रास्ते आते हैं, चाहे अगर आपको नरवाना साइड से आना है, कैथल साइड से आना है, हांसी, बरवाला, किसी भी साइड से अगर आना है, आपको नाकों का सामना करना पड़ेगा।
जी।
जींद से जितने, जींद के चारों तरफ नाकेबंदी की गई, जींद शहर में नाकेबंदी की गई, कुल पचास जगह पे नाकेबंदी की गई। जींद में कोई भी व्यक्ति आ रहा है, बाहर की गाड़ियाँ आ रही है, बाकायदा उनकी चेकिंग की जा रही है। अगर नाकाबंदी की अगर बात करें, पचास नाकों पे सात सौ पुलिसकर्मियों को तैनात किया गया। इसके अलावा अगर बात करें, मैं ईवीएम मशीन की अगर मैं बात करूँ, कुल दो सौ दो सौ अट्ठाईस वीवीपैट मशीन, दो सौ अट्ठाईस कंट्रोल यूनिट, चार सौ छब्बीस बैलेट पेपर मशीन की व्यवस्था की गई है। दस जगहों पे सीसीटीवी कैमरा भी लगाए गए। इस तरह के अरेंजमेंट यहाँ पे किए गए हैं। मैं, मैंने आपको बताया कि जींद की फिजाओं में कल तक कहीं ना कहीं काफ़ी भीड़ भाड़ भीड़ भाड़ भीड़ भाड़ यहाँ पे दिखाई दे रही थी, काफ़ी जाम था, लेकिन आज बिल्कुल शांति है, क्योंकि चुनाव प्रचार खत्म हो चुका है।
जी जी बिल्कुल।
जितने भी उम्मीदवार है अपना चुनाव प्रचार नहीं करते, हालांकि वो वोट मांग सकते हैं, वो डोर टू डोर जा सकते हैं, किसी के घर पे जाके वोट मांग सकते हैं, लेकिन किसी तरीके का चुनाव प्रचार नहीं कर सकते। जो एक लाउड स्पीकर की आवाज़ सारा दिन जींद की फिजाओं में गूंजती थी, लाउड स्पीकर बिल्कुल बंद हो चुके हैं। जो चुनाव प्रचार के जितने भी वाहन थे वो सारे वाहन बंद हो चुके हैं।
जी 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 अनिल जी अनिल मोर, तो कहीं ना कहीं अब फिजाओं में शांति देखने को मिल रही है और यही शांति को बरकरार रखे हुए हैं मतदाता, जो कि कल इन राजनीतिक पार्टियों के दिग्गजों की किस्मत का फैसला करेंगे, यानी कि जींद उपचुनाव के लिए अपना मतदान करेंगे।
अब कहीं ना कहीं सारे उम्मीदवार, सारे राजनीतिक दल अब अंदरूनी जो एक।